बात करने के लिए लॉग इन करें www.astrotak.com मित्रों नमस्कार मैं हूँ आपका मित्र कमल लंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभी नंदन करता हूँ एस्टो तक की खास फ्रस्तूती कमल लंदलाल के महाँ उपाए जो आपके जीवन को सरल सुगम और सफल बनाए इसरफ एस्टो तक पर दोस्तों इस प्रोग्राम के माध्यम से हम जुड़ते हैं आपके समस्याओं से हम जुड़ते हैं विशेश पर्वों के माध्यम से हम जुड़ते हैं कुछ ऐसी चीजों से जो आम नहीं है ये प्रोग्राम का जो मूल उद्देश है वो है आपकी समस्या है या आपकी इच्छा है और आज का जो हमारा विशा है न वो बहुत खास है क्योंकि पर्व बड़ा खास है पर्व है विशेश जया पारवती सुनाएं आपने कभी इस बारे में इसे विजया पारवती भी कहते है जया पारवती और विजया पारवती ये देवी का वो सुरूप है जिसमें जया और विजया ये दोनों देवी के संगनी देवी देवी के साथ रहती है ये शिवगण है और ये जो मूलता है ये जो पर्व है ये पर्व है सुहागनों का पर्व और आज का जो हमारा विशह है वो बहुत खास है साथ फलों का एक उपाए आपको अखंड स्वभाग्य की प्राप्ति करवाए कैसे देखे आशान मास के शुकल पक्ष की त्रेयोदिशी तिथी पर उदेया तेयोद्रिथी तिथी पर देवी पारवती को परसन्न करने के लिए जया पारवती और विजया पारवती परव बनाया जाता है इस पर वरत भी रखा जाता है इस दिन बालू यानि की मिट्टी का हाथी बना कर उस पर साथ अलग अलग तरीके के फल साथ अलग अलग तरीके के फूल और प्रसाद चड़ाने का विधान बताया गिया है इस दिन जो महिलाएं हैं वो नंदी पर बैठे शिवर पारवती के विग्रह का शोड़ो शिप्चार पूजन करती है इस पूजन में नमक के हीन चावल का एक बार सेवन किया जाता है विजया पारवती का महात्म भगवान विष्णू ने लक्ष्मी को बताया था जैया पारवती और विजया पारवती के विधिवत पूजन से स्त्रियों को अखंड स्वभाग्य की प्राप्ती होती है और इच्छत वर मिलता है और उनके स्वहाग की रक्षा होती है मूलत है ये जो पर्व है ये स्वहगनों का पर्व है कैसे करें छोटा सा पूजन और कैसे उपाए करें देखें प्रदोश काल में मंगलवार के दिन शिवाले में देवी पार्वती का पूजन करें ये जो पर्व है ये मंगलवार का दिन पढ़ेगा और यह जो पर्व है यह 12 जुलाए का पर्व है इस दिन बैल पर बैठे यहां तो घर में शंकर पारवती की चित्र का पूजन कर लें यहां परदोशकाल में शिवाले में जाएं और देरवी पारवती का पूजन करें गाय के घी का दिपक जलाएं इस्पेशली गुगल से धूप करें लाल फूल चड़ाएं सिंदूर चड़ाएं जो और अरेंज वाला होता है और चमेली का इत्र चड़ाएं गुड और आटे से बना हलवे का भोग लगाएं और एक विशेश मंतर का जाप करें और उसके बाद क्या करें मंतर बताता हूं आपको माता पारवती पर साथ अलग अलग फल चड़ाईएं जैसे एक केला एक अमरूद एक आम एक बेर इसी तरीके से साथ अलग फल और इस साथ अलग सोहागनों में बाढ़ दीजे और उस पूरे प्रयोग में एक विशेश मं इंतर का जाब कीजिए ओम पारवती देविये नमा आश्वस्त करता हूं अखंड सवभाग्य के निश्चित प्राप्ति होगी तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही कलाप सफिर मुलाकात होगी इजाज़त दीजे नमस्कार नमस्षिवाए झाल झाल